नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN NEWS के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
निन्यानवे रुपए प्रति लीटर पर सादा पेट्रोल, पावर पेट्रोल 102 के पार। 24 घंटे में क्रिप्टो करेंसी मार्केट से 20 लाख करोड़ रुपए हुए साफ। बिटकॉइन 14 सप्ताह।
यूरिया के बाद देश में सबसे ज्यादा इस्तेमाल की जाने वाली खाद डीएपी के दाम पिछले हफ्ते बारह सौ रुपए से उन्नीस सौ रुपए तक पहुंच गए थे। इससे परेशान किसानों को मोदी सरकार ने बड़ी राहत दी है। केंद्र सरकार ने बुधवार को डीएपी उर्वरक पर सब्सिडी 140 प्रतिशत बढ़ा दी, यानी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में डीएपी के दाम बढ़ने के बावजूद किसानों को डीएपी बारह सौ रुपए प्रति कट्टे के पुराने मूल्य पर ही मिलेगी।
हालांकि सब्सिडी में बढ़ाने से सरकारी खजाने पर चौदह हजार सात सौ पचहत्तर करोड़ का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई एक उच्च स्तरीय बैठक में यह फैसला किया गया। यूरिया के बाद डाई अमोनियम फॉस्फेट यानी डीएपी देश में सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाला उर्वरक है। पीएमओ ने कहा कि डीएपी उर्वरक की सब्सिडी पाँच सौ रुपये प्रति कट्टे से बढ़ाकर बारह सौ रुपये प्रति कट्टा करने का ऐतिहासिक फैसला लिया गया। यह सब्सिडी में 140 प्रतिशत बढ़ोतरी को दर्शाता है। इस फैसले के बाद किसानों को डीएपी का बैग बारह सौ रुपये के दाम पर ही मिलता रहेगा। Bureau report, BCN news.
GST अधिकारियों को अब राष्ट्रीय राजमार्गों पर चलने वाले वाणिज्यिक वाहनों की आवाजाही के वास्तविक समय की जानकारी भी हासिल होगी। वाणिज्यिक वाहनों द्वारा लिए जाने वाले ई-वे बिल प्रणाली को अब फास्टैग और आरएफआईडी के साथ जोड़ दिया गया है। इससे वाणिज्यिक वाहनों पर सटीक नजर रखी जा सकेगी और जीएसटी चोरी का पता चल सकेगा। जीएसटी अधिकारियों की ई-वे बिल मोबाइल ऐप में यह नया फीचर जोड़ दिया गया है। इसके जरिए वह ई-वे बिल का वास्तविक ब्यौरा जान सकेंगे। बिटकॉइन समेत तमाम क्रिप्टो करेंसी के बुरे दिन लगते हैं, खत्म नहीं होने वाले हैं। टेस्ला के संस्थापक एलन मस्क से झटका खाने के बाद अब चीन ने क्रिप्टो करेंसी को तगड़ा नुकसान पहुंचा है।
दरअसल चीन ने अपने बैंकों से कह दिया है कि वे क्रिप्टो करेंसी में कोई कारोबार ना करें। इस खबर के बाद सभी क्रिप्टो करेंसी की कीमतें गिर गई। बिटकॉइन के दाम मंगलवार को एक ही दिन में तेरह फीसदी की गिरावट के साथ पिछले 9 फरवरी के बाद सबसे निचले स्तर अड़तीस हजार पाँच सौ पचासी डॉलर पर पहुंच गए। हालांकि बाद में इसमें थोड़ा सुधार हुआ और इसका मूल्य बारह फीसदी गिरावट के साथ चालीस हजार डॉलर से थोड़ा ऊपर पहुंच गया। बिटकॉइन के 14 सप्ताह में पहली बार चालीस हजार डॉलर से स्तर से नीचे आने के बाद क्रिप्टो करेंसी मार्केट में लगभग 20 लाख करोड़ रुपए का नुकसान दर्ज किया गया है। बिटकॉइन ने अप्रैल माह में चौसठ हजार आठ सौ उनतीस डॉलर का ऑल टाइम हाई रिकॉर्ड बनाया था, जिसके बाद इसके मूल्य में अड़तीस फीसदी की गिरावट दर्ज की गई है।
बिटकॉइन के मूल्य में गिरावट के पीछे कई नकारात्मक खबरें हैं, जिनमें टेस्ला के सीईओ एलन मस्क का बयान शामिल है। Bureau report, BCN news.
विदेशों में खाद्य तेलों में गिरावट के बीच थोक बाजार में बुधवार को इनकी कीमतों में टिकाव रहा है। खाद्य तेलों के साथ दालों के दाम भी गत दिवस के स्तर पर पड़े रहे, जबकि गेहूं और चीनी के दाम बढ़ गए हैं।
तेल तिलहन की बात करें तो वैश्विक स्तर पर मलेशिया के बुरसा मलेशिया डेरिवेटिव एक्सचेंज में पाम ऑयल का अगस्त वायदा 175 रेटिंग लुढ़क कर चार हजार दो सौ बयासी रेटिंग प्रति टन रह गया। जुलाई का अमेरिकी सोया तेल वायदा भी एक दशमलव शून्य तीन सेंट की गिरावट के साथ सड़सठ दशमलव चौसठ सेंट प्रति पौड बोला गया। स्थानीय बाजार में सरसों तेल, मूंगफली तेल, सूरजमुखी तेल, सोया तेल, पाम ऑयल और वनस्पति के भाव में कोई बदलाव नहीं हुआ है। Bureau report, BCN news.
और इन सिटी में पेट्रोल डीजल की कीमत शतक लगाने की ओर है। इस समय पेट्रोल रोज चिल्लर में बढ़ते हुए निन्यानवे रुपए प्रति लीटर पर पहुंच गया, जबकि डीजल उनब्बे दशमलव बाईस प्रति बढ़ती जारी है। वहीं इसमें पावर पेट्रोल के भाव तो एक सौ दो रुपए को पार करते हुए सीधे एक सौ दो दशमलव चवालीस रुपए प्रति लीटर पर पहुंच गए हैं। खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की
निन्यानवे रुपए प्रति लीटर पर सादा पेट्रोल, पावर पेट्रोल 102 के पार। 24 घंटे में क्रिप्टो करेंसी मार्केट से 20 लाख करोड़ रुपए हुए साफ। बिटकॉइन 14 सप्ताह।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।